हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। फ्रेंड्स, एक और नई जानकारी के साथ हो गई हूँ आपके सामने हाजिर। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे इसबगोल के छिलके की, जिसे भूसी भी कहते हैं। इसबगोल का पाउडर जो है ना, वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है फ्रेंड्स। इसकी तासीर होती है ठंडी। इसे हम कई रूपों में भी खा सकते हैं, जैसे हम पानी में इसे घोल कर खा सकते हैं, दूध में घोल कर खा सकते हैं, जूस में घोल कर खा सकते हैं, दही में डालकर खा सकते हैं। तो कई तरीक़ों से इसे हम खा सकते हैं। लेकिन खाना इसे बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। फ्रेंड, इसमें फ़ाइबर काफ़ी अच्छा अच्छी मात्रा में होता है। यदि हम फाइबर को खाने के रूप में नहीं इस्तेमाल करते ना, तो अगर हम इसका इस्तेमाल कर लेते हैं तो हमें कब्ज़ कभी भी नहीं होगी। देखिए, फ़ाइबर हमें वैसे ज़रूर खाना चाहिए, जैसे सैलड्स में हो गया, फ्रूट्स के रूप में हो गया, खाना जो हम खाते हैं उसमें कई चीज़ों में हमें फ़ाइबर बहुत अच्छी तरह से मिल जाता है। लेकिन अगर हम कम फाइबर का इस्तेमाल करते हैं, वैसी चीज़ों का कम इस्तेमाल करते हैं जिसमें फ़ाइबर होता है, तो उससे क्या होता है कि हमें कब्ज़ की प्रॉब्लम हो जाती है। फ्रेंड्स, कब्ज़ की प्रॉब्लम एक भयंकर रूप ले लेती है पाइल्स का, जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा पेनफुल होती है फ्रेंड्स। तो इसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप इसबगोल की फक्की भी कहते हैं इसे, अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं ना, तो आपको कब्ज़ कभी भी नहीं होगी। अगर अगर आपको कब्ज़ है, अगर बहुत ही भयानक कब्ज़ है, तब भी आपकी कब्ज़ बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएगी, मतलब बिल्कुल ठीक हो जाओगे आप अगर इसबगोल का आप इस्तेमाल करते हो। फ्रेंड्स, कब्ज़ में तो ये हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा मतलब कि फ़ायदा करती है, और भी कई ऐसी बीमारी हैं जिससे हमें ये निजात दिलाती है। देखिए, डायबिटीज़ के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है, हार्ट के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है। कोलेस्ट्रॉल को ये कम करती है, मतलब बैड कोलेस्ट्रॉल को ये कम कर देती है और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाती है। लूज़ मोशन में ये काफ़ी फ़ायदा करती है, और तो और फ्रेंड्स, हमारे वज़न कम करने में भी ये बहुत ही ज़्यादा सहायक है। तो कई बीमारियाँ हमारी ये बिल्कुल जड़ से ख़त्म करती है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको ये कहूँगी, अगर आपको कब्ज़ नहीं है, आप बिल्कुल स्वस्थ हैं, तब भी आप इसबगोल का इस्तेमाल आप अपनी डेली लाइफ में ज़रूर करें। इससे कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होता, कोई भी नुकसान नहीं होता, उल्टा आपको फ़ायदा ही होगा, क्योंकि छोटी मोटी कई ऐसी प्रॉब्लम्स हमारे शरीर में होती हैं जो हमें नहीं पता होती और हम नज़रअंदाज भी कर देते हैं कि चलो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप इसबगोल का सेवन करते हैं ना, तो आपको कई प्रॉब्लम से छुटकारा मिल सकता है। फ्रेंड्स, एसिडिटी बिल्कुल जड़ से ख़त्म कर सकती है ये, इतनी पावरफुल ये चीज़ है अगर आप इसका सेवन करते हैं। अब आपको सेवन कैसे करना है फ्रेंड्स, खाना खाने से पहले आपको इसका सेवन करना है। देखिए, अंतड़ियों को ये बिल्कुल साफ़ रखती है, बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचाती, बिल्कुल सॉफ्ट रखती है हमारी अंतड़ियों को, इसीलिए कब्ज़ ख़त्म हो जाती है।
अगर हम इसका सेवन करते हैं तो। अगर हमें बुखार तक है ना तो बुखार भी हमारा ये ठीक कर देता है इसबगोल। पेट में बिल्कुल भी गर्मी नहीं रहने देता है। कई बार ऐसे होता है ना, कईयों को ज़्यादा गर्मी लगती है, फ़ैन नहीं चला तो पसीना छूटना शुरू हो जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा गर्मी महसूस करते हैं, तो उसके लिए भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो फ्रेंड्स, इसको हमने लेना कैसे है? देखिए, आप गुनगुना पानी ले लीजिए एक गिलास। उसके बाद आप इसमें डालेंगे दो चम्मच इसबगोल का पाउडर या फक्की जिस या छिलका को जो भी आप कहते हैं। आसानी से मार्केट में मिल जाता है, ये पंसारी की दुकान से मिल जाता है, आप इसे लेकर रख सकते हैं। और दो चम्मच डालने के बाद आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स होना चाहिए, ये जो फक्की है ना बिल्कुल सॉफ्ट होनी चाहिए, ताकि जब हम इसका सेवन करें, जब हम इसे पिएँ तो हमारे गले में कोई प्रॉब्लम ना आए। कई बार क्या होता है ना, हम ड्राई फक्की चम्मच की हेल्प से मुंह में डाल लेते हैं, उसके बाद हम पानी पीते हैं। ऐसा मत कीजिएगा, इसे हमेशा पानी में घोलकर, अच्छी तरह से घोलकर कुछ सेकंड्स के लिए उसे पानी में ही रहने दीजिए, ताकि वो अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। सॉफ्ट होने के बाद ही आप उसे पिएं। उससे क्या होगा कि आप आराम से उसे पी सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। इससे आपका पेट बिल्कुल साफ़ रहेगा। कब्ज़ वाले जो पेशेंट है ना, वो तो रात को सोने से पहले इसका सेवन ज़रूर करें। देखिए, ज़्यादा कब्ज़ है तो आप सुबह भोजन से पहले आधा घंटा पहले, दोपहर को भोजन से आधा घंटा पहले और रात को सोने से पहले आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए। आपकी कब्ज़ बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर कब्ज़ नहीं है ना तो मैं कहती हूँ कोई भी बीमारी आपको नज़दीक नहीं आने देगी, कोई भी बीमारी आपके नज़दीक नहीं आएगी। कब्ज़ ही सबसे बड़ी जड़ है बीमारी की। तो कब्ज़ को ख़त्म करने के लिए आप इसको ज़रूर इस्तेमाल कीजिए, आपको ये बहुत फ़ायदा करेगी। मैं बात कर रही थी, गर्मी अगर ज़्यादा लगती हो तब भी आपको इसे खाली पेट पीना है सुबह। जैसे हम शिकंजी बनाते हैं ना, शिकंजी बनाते हैं नींबू पानी और चीनी वगैरह डालकर, बस उसमें आप इसे एक या दो चम्मच मिलाकर पी लीजिएगा। कभी भी आपको गर्मी नहीं लगेगी, क्योंकि मैंने आपको बताया इसकी तासीर ठंडी होती है। तो पेट की कोई भी प्रॉब्लम है ना, वो इससे ठीक हो जाएगी। बीपी आपको नॉर्मल रहेगा, हार्ट आपका बिल्कुल ठीक रहेगा, नसें नाड़ियाँ आपकी बिल्कुल ठीक रहेंगी, वज़न आपका कंट्रोल में रहेगा। फ्रेंड्स, आप इसका सेवन ज़रूर कीजिए। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है ना तो प्लीज़ लाइक का बटन प्रेस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक और।